आप सभी का स्वागत है Maanka kitchen में। दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं बिहारी स्टाइल kohara ki sabji. आज शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक किलो के लगभग में कोहड़ा को काट लिया है। अच्छे से धोकर हमें इसे पीसेस में काट लेनी है। बिल्कुल इस तरह के पीसेस हमें रखनी है। इनमें कुछ लगने वाले खड़े मसाले उन्हें भी हम देख लेते हैं। तो इसमें हमने तेज पत्ता, सरसों दाना, दो सूखी लाल मिर्च, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हमने मेथी दाना को लिया है। तो इन सभी मसालों को हम एक कढ़ाई में अच्छे से डालकर थोड़ा भून लेंगे। इससे सब्जी में फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता था। अब इनमें हम थोड़ा तेल को ऐड कर लेते हैं। इनमें ज़्यादा तेल नहीं लगता, थोड़ा तेल में हो जाता है। तो हम तेल डालकर इन सभी मसाले को थोड़ा चटकने तक अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम कटे हुए पीसेस कोहड़ा की सारे इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। फ्रेंड, आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी वीडियो कैसी लगी। कोहड़े को हमें ढक ढक कर बीच बीच में पलटते हुए पका लेना है। जब ये पानी रिड्यूस करे तो इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेते हैं। कोहड़ा अब अच्छी तरह से भुन गया है तो अब इसमें हम मसाले ऐड करते हैं। इसमें हम थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ा सा भी इसमें मिर्च पाउडर, थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा सा इसमें हम सरसों के पीसे हुए पाउडर को ऐड कर लेंगे और इन्हें थोड़ी देर हम ऐसे ही पकाकर अच्छे से भून लेंगे। अब इनमें हम थोड़ा सा चीनी ऐड करते हैं। चीनी ऐड करने से ना सब्जी में बहुत ही अच्छा स्वाद आ जाता है। दोस्तों, यहाँ पे अब सब्ज़ी अच्छे से भुन चुकी है तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं। इसमें ज़्यादा पानी नहीं लगता, थोड़े पानी में हो जाता है। इसमें पानी डालकर हम अच्छे से सभी को मिलाकर इन्हें ढककर पकने को छोड़ देते हैं। इन्हें बीच-बीच में हमें देखते रहना है कि सब्ज़ी की पानी सूख गई और सब्ज़ी हमारे अच्छे से पक गए हों तो हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी है। तो हम यहाँ पे ऐसे उंगलियों की मदद से दबा कर देखेंगे कि हमारी सब्ज़ी अब पक चुकी है। ये दोस्तों, हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। बिल्कुल मसालेदार मस्त चटपटी सब्जी है ये कोहड़े की। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching.